Indigestion, Indigestion को हम बदहजमी, अपच या डिस्पेप्सिया भी बोलते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं ajaykaushik, आपका bloodtest expert, Sheetal Chhaya diagnostic Delhi से। अ, दोस्तों, sheetalchhaya डायग्नोस्टिक का अपना एक चैनल है जो sheetalchhaya के नाम से है, जो एक मेडिकल इंफॉर्मेटिव चैनल है। अ, मैं चाहता हूं कि आप, अ, उसको सब्सक्राइब करें और उसके वीडियोस देखें, अगर पसंद आए तो उसको शेयर और लाइक भी करें। तो आज का जो हमने टॉपिक लिया है वो है indigestion. Indigestion एक ऐसी प्रॉब्लम है जो हर व्यक्ति को कभी ना कभी फेस होती है। Indigestion का नाम सुनते ही हमें लगता है कि ये क्या, अ, प्रॉब्लम है, ये सही बोलते हैं कि मेरे को बदहजमी हो गई, मेरे को indigestion हो गई। तो जब भी हमारी नाभि से ऊपर discomfort हो और दर्द हो नाभि से ऊपर, और वो दर्द हमारे सीने तक चला जाए तो उसको indigestion बोलते हैं। Indigestion में जो हमारे को मेजर प्रॉब्लम्स भी होती हैं, जैसे हमारे को बेल्चिंग हो जाएगी, हमारा पेट टाइट हो जाएगा, हमारे को, अ, डकार आने लग जाएगी, हमारा पेट जो है वो थोड़ा सा खाते ही वो फूल जाएगा और उल्टी जैसी फीलिंग होगी पर उल्टी नहीं आएगी। तो ये सारी कॉमन प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, अ, indigestion की। तो indigestion का जो मेजर कारण है कि हम क्या खा रहे हैं और कैसे खा रहे हैं, ये एक मेजर कारण होता है indigestion का। Indigestion रूटीन में क्या होता है कि उसका एक, अ, जो एक रीजन होता है, बहुत सारी बीमारियां होती हैं जिससे हमारे को indigestion होता है। तो इन बीमारियों की बात करें, जैसे जो symptoms होते हैं बीमारी के, तो अगर हमारा को कोलिलिथियासिस है, मतलब कि हमारे गाल ब्लैडर ठीक से काम नहीं कर रहा है या उसमें, अ, पथरी आ गई है, तब भी हमारे को indigestion होगी। तो indigestion को हमारे को बिल्कुल लाइटली नहीं लेना है, सीरियसली लेना है। कई बार हमारे को, अ, गैस्ट्रिक अल्सर हो जाते हैं, मतलब कि जो हमारा पेट है, पेट के अंदर हमारे को छाले हो जाए, अल्सर मतलब कि उसमें छाले हो जाए, और या फिर एक्यूट और क्रोनिक Gastritis हो जाए। एक्यूट और क्रोनिक Gastritis की बात करेंगे तो इसका मतलब ये हुआ हमारे का जो, हमारा जो पेट है उसकी जो लेयर होती है, आउटर लेयर जो, इनर लेयर जो होती है जिसमें खाना, अ, रहता है, तो वहां पे इरोजन हो जाए, इन्फेक्शन हो जाए, इन्फ्लेमेशन हो जाए, उस लेयर थोड़ी सी इरोड हो जाए, तो ये भी कारण होते हैं indigestion के। उसके अलावा अगर हमारे को गर्ड है, गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज, मतलब कि जो हमारा जो एसिड है वो हमारे गले में आने लग जाए, है ना, उसके भी कारण हमारे को indigestion हो जाती है। तो indigestion एक सिम्टम समझ लो कि सिम्टम है, हमारे को कोलेलिथियासिस होगी तब भी हमारे को indigestion हो जाएगी, गैस्ट्रिक अल्सर हो गया, Gastritis होगी, गर्ड हो गया, तो ये सारे symptoms हमारे को करते हैं। तो इसको हमारे को बड़ा सीरियसली लेना है कि अगर indigestion है तो हमारे को इमीडिएटली डॉक्टर को दिखाना है, लाइटली नहीं लेना और उसका ट्रीटमेंट कराना है। और indigestion के लिए या जो प्रॉब्लम्स आप फेस करें उसके लिए आपका कोई प्रश्न हो तो आप डेफिनेटली आप इनबॉक्स में कर सकते हैं। हम Gastritis के लिए आपको बिल्कुल उसका जवाब देंगे स्पेशलिस्ट से कंफर्म करने के बाद। आपने ये वीडियो बड़ा पेशेंटली सुना, इसके लिए थैंक यू।